अलो भट्ट दास रागुना एच्छाए गोशाहिर करी चरण बंदन जहा होई ते बेग्णनाश अभिष्ट पुरुन। जै जै श्री राधे श्याम श्री रमन बिहार इलाल की जै सद्गुर्देव भगवान की काल की गती के ऊपर काहू की गती नहीं है। और काल बड़ी निर्देता से अपनी लीला कर रहे है। काव को छोड़े नहीं है। और कंस जैसे आतताई भी यह सुनके और सिट्टी पिट्टी गुम है गई। के अरे तू मोह का हमारे है तेरो काल तेरो काल प्रकट है गयो। कंस जैसे हूँ सुनके और निस्ते जाए गई। तो काल के है मैं इतनो डरावनों इतनो भयानक प्रभू मेरी गती कैसे बनेगी। उनने के तेरे भी सौभाग्य की हम कचुबिधी बना में। और काल को सौभाग्य बनो उन तिथी निस्ते जब कोई दिव्य अवतरण या देश और काल के भीतर होवे। और ऐसी ही एक दिव्य तिथी है भादों की उजियारी नौमी। जब भागवान श्री चंद जी महराज स्वयंब या धरा धाम पे अवधरित भई। अवधरित भई भई। वह दिना वह तिथी को नाम होनों चाहिए चंद्रमा की तिथी। जद्यपी तिथी सब चंद्रमा की है। किन्तु या तिथी के कारण से तिथीन की महिमा बढ़े। गौरो बढ़े और काल जो है फूल रहे हो है गौरवानवित है के ऐसो भगवत सुरूप जो है या धरा धाम पे साक्षात प्रकट भय हो है। तो जब बाबा स्वी चंद्र जी चाहे कछू नाम से कह लिए उनकी बात होईगी तो बात तो खाली चंद्रमा की ही होईगी। और जब बात है रही है गोकुल में बैठके तो गोकुल के चंद्र कूछ छोड़के और कौन की बात करें जी? कौन से की बात करें? जहां चंद्रयान गवे वाकी बात करें? वाकी बात नहीं करेंगे जो चंद्र यहां पे है या देश होगे है वाकी बात होईगी? तो बना हुआ बन गए हो चंद खेलोना मांगे रे चंदा चंद खेलोना मांगे रे चंदा यह चंद्रमा जो है वो चंद्रमा मांगे रे हो अम मैया तो चकर में पड़ गई कि यह कहा लीला है वैया यह तो मेरे समझ में आये रे चंदा हाथ ना आवे मेरे चंदा वो चंदा हाथ ना आवे मेरे चंदा किन्तु तो माने नहीं माने नहीं अडगे ओ अडगे ओ अडगे ओ अरे चंदा हाथ कैसे आवे ने चंदा वो चंदा रे अधे ना आवे मेरे चंदा वो चंदा हाथ कैसे पे रूसो ही रूसो डोले मेरो चंदा रूस गयो रूस गयो और कोठरी में घुसके सांकल दे दीनी महिया बुलाई रही है अरे चंदा रूसो नाए करें जाते खेले वाते खेले वाते खेले अभोरी मय्या जामे विशुद्ध माधुरी की विग्रह है जो एश्वरिय गंद बिंद विहीन विशुद्ध माधुरी की मूर्ति वाया रूस गयो को समझ नहीं पाई ये